हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब। देखिए डेट है 22 जनवरी, The Hindu current affair में आपका स्वागत है। लीजिए स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइस, आज The Hindu में अगर बात करें तो स्पीकर के बारे में बात की गई है। जो असेंबली, केरला की जो असेंबली है, उन्होंने मोशन रिजेक्ट किया है जो स्पीकर को रिमूव करने के लिए मोशन लाया गया था अपोजिशन के द्वारा। तो देखिए यहाँ पे हम बात करेंगे लोकसभा के स्पीकर के बारे में। I think आप सभी को पता होगा और नहीं पता तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके बारे में बात करते हैं। देखिए जो स्पीकर होता है लोकसभा का, वो इलेक्ट किया जाता है उसी के जो मेंबर्स होते हैं, मतलब जो मेंबर्स होते हैं लोकसभा के, उन्हीं में से स्पीकर को इलेक्ट किया जाता है। और देखिए इलेक्शन जो डेट होती है स्पीकर की, वो फिक्स की जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा। आप नोट कर सकते हैं गाइज, ठीक है। और देखिए अगर स्पीकर को रिमूव करना होता है तो देखिए किसी भी कारण से अगर स्पीकर रिमूव होना चाहता है, अगर खुद से रिजाइन देना चाहता है, तो अपना जो रेजिग्नेशन है वो राइटिंग में देगा डिप्टी स्पीकर को, ठीक है। और अगर देखिए उसको एक रेजोल्यूशन पास करके अगर रिमूव किया जाता है, ठीक है, लोकसभा के जो मेंबर्स हैं उनकी मेजोरिटी के द्वारा, तो देखिए जो रेजोल्यूशन पास किया जाएगा है ना, तो उसका चौदह दिन पहले एडवांस में नोटिस देना पड़ता है, ठीक है गाइज। देखिए नेक्स्ट अगर बात करें तो देखिए वेन एवर, मतलब जब भी लोकसभा डिसॉल्व होगी, स्पीकर वैकेट नहीं करता, speaker does not vacate his office. Speaker अपने, अपनी जो सीट है, अपना जो ऑफिस है वो खाली नहीं करता है और कंटिन्यू स्पीकर का ऑफिस रहता है till the newly elected Lok Sabha, ठीक है, जब तक नई जो लोकसभा आएगी उसकी मीटिंग ना हो, ठीक है। तो ये बेसिक पॉइंट्स हैं। अब देखिए जो स्पीकर होता है वो गार्डियन होता है पावर्स का and privilege of the members, ठीक है। अब देखिए स्पीकर अपनी पावर कहाँ से ड्राइव करता है, वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से करता है, ठीक है। और नेक्स्ट अगर बात करें तो देखिए रूल ऑफ प्रोसीजर और conduct of business of Lok Sabha और पार्लियामेंट्री जो कन्वेंशन होती हैं वहाँ से वो अपनी पावर को ड्राइव करता है। अब देखिए स्पीकर की अगर दूसरी पावर की बात करें तो क्योरम के बारे में I think आप सभी को पता होगा कि भैया एक प्रॉपर स्ट्रेंथ अगर लोकसभा के जो मेंबर होते हैं उनकी नहीं होगी तो मीटिंग जो होती है उसको सस्पेंड कर दिया जाता है। तो वो कितनी होनी चाहिए, वन टेंथ, टोटल स्ट्रेंथ का वन टेंथ होने चाहिए, तभी लोकसभा की जो मीटिंग है वो स्टार्ट होती है, ठीक है गाइज। अब देखिए नेक्स्ट अगर बात करें तो देखिए अगर ज्वाइंट सिटिंग बुलाते हैं दोनों हाउस की पार्लियामेंट में तो क्या होता है, बुलाई तो जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा, ठीक है। अगर कोई डेडलॉक होता है किसी बिल को लेके तो बुलाई तो जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा, लेकिन प्रेजाइड करता है उस सिटिंग को कौन, स्पीकर करता है, ठीक है गाइस। तो देखिए ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है स्पीकर के बारे में, आपको पता होना चाहिए।
ठीक है, नेक्स्ट अगर बात करें गाइज तो देखिए OECD के बारे में, तो देखिए OECD आप सभी को आई थिंक पता भी होगा, बहुत न्यूज़ में रहते हैं ऐसे सब जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, और यूपीएससी हर साल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है, every year you will find. ठीक है, तो OECD क्या है, ये ऑर्गेनाइजेशन है इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट का। ठीक है, इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, प्यारा भारत इसका मेंबर नहीं है, पता होना चाहिए। यूके यूएस की बात करें, डेवलप जो कंट्री है वो इसके मेंबर है 37 के आसपास। ठीक है, और लास्ट 2020 में थर्टी सेवन्थ जो सैंतीसवां मेंबर हुआ था वो कोलंबिया था। ठीक है, हेडक्वार्टर की बात करें तो पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। और देखिए शुरुआत में जो OECD है ये OECD नहीं था। अगर इसके ओरिजिन की बात करें तो 1948 में ये एज ए OEC, ठीक है, ये क्या है, ऑर्गेनाइजेशन, यूरोपियन इकोनॉमिक कॉपरेशन का ऑर्गेनाइजेशन था, और इसको रिफॉर्म किया गया 1961 में एज ए OECD। ठीक है गाइस, तो देखिए बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए ऐसे जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उनके बारे में। और देखिए कौन सा हमारे एशिया का जो एशिया कंटिनेंट में जो देश आता है वो इसका मेंबर है या नहीं, तो बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए, अदरवाइज 37 के 7 देश याद नहीं रखने होते। ठीक है गाइस, तो देखिए आप बिल्कुल सजेशन दे सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.